इसलिए आपको रेगुलर्डी हैंड वाश करना चाहिए ओके के पास जो वर्कशीट है उसमें हमको क्या करना है नंबर 10 और नंबर 11 दिया है उसको अइडेंटिफाइ करना है और फिर उसमें कलर फिल करना है तो आपको क्या करना है यहाँ पे ट्रेंगल दिये हुए है यहाँ पे आपको नमबर ट्रेंगल में आपको कलर करना है जो भी आपका फेरेट कलर हो तो क्या होता है फिर इससे हमारा कलर बाहर नहीं जाता है और फिनिशिंग आती है वेरी गुड यह ऐससे है आपको कलर फिल करना है ओके नाव नेक्स्ट वन इस वीच नमबर इस दिस नमबर एट कौनसा नमबर है यह एट तो हमको एट में कलर करना है नहीं तो इसमें हम कलर नहीं करेंगे नाव नेक्स्ट इस नमबर नाइन नाइन में कलर करना है नो नाइन में भी नहीं करना है हमको उनली नमबर टेन आइडेंटिफाई करके ही कलर करना है नेक्स्ट इस नमबर टेन वन जीरो टेन तो इसमें कलर करना है तो चलो इस ट्रेंगल में भी हम कलर करते है येस इस से कलर करते है आपको कलर अच्छे से करना है ध्यान रखना है कलर बाहर नहीं जाए तो आपको अभी यहाँ पे 1111 आइडेंटिफाई करना है का है नमबर 1111 ये कौन सा नमबर है 1010 इसमें हमको नहीं करना है हमको अभी 1111 में करना है 1111 तो चलो अभी हम 1111 में भी कलर करते है 1111 ऐसे आपको ध्यान रखना है कलर बाहर नहीं जाए किट्स वेरी गूड नाव नेक्स 1111 इसमें भी कलर करना है 1111 में पहले बर्डर कर लेना है ऐसे और कलर आपको अच्छे से करना है बाहर नहीं जाना चाहिए ऐसे अच्छे से कलर करना है जो आपका कलर बाहर नहीं जाना चाहिए किट्स तो ऐसे आपको वर्शिट में यह पेज कंप्लीट करना है बैबै यॉल